किसी भी वाहन के tyre उसके लिए एक महत्वपूर्ण हिस्सा होते हैं। यह कार और सड़क के बीच संपर्क का सीधा माध्यम होते हैं। कार के टायरों पर कुछ नंबर लिखे होते हैं। अधिकतर लोगों को इन नंबर की सही जानकारी नहीं होती। यह छोटी सी लाइन आपकी कार और इसके tyre के बारे में बहुत सारी जानकारी देती है। यहाँ तक कि आप कार की top speed का पता भी इन tyre के ज़रिए लगा सकते हैं। यह कोड आपको tyre की चौड़ाई, साइड वॉल की ऊंचाई, rim size, top speed, load capacity के बारे में डिटेल देता है। पहला नंबर tyre की चौड़ाई के बारे में बताता है। उदाहरण के लिए अगर tyre पर यह नंबर लिखा है 225 पब्लिक पचास आर सत्रह एट्टी सेवन बी, इसमें पहला नंबर tyre की चौड़ाई बताता है, यानी इस tyre की चौड़ाई 225 mm है। दूसरा नंबर aspect ratio होता है, जो कि tyre के साइड वॉल की ऊंचाई बताता है, जो कि 50 परसेंट ऑफ़ tyre की चौड़ाई होगा। तीसरा नंबर रिम का साइज़ बताता है, जो कि 17 इंच है। लास्ट का नंबर top speed और load capacity के बारे में बताता है। load capacity का पता आखिर वाले डिजिट से चलता है। उदाहरण के लिए यहाँ पर 87 वी लिखा है। 87 इसकी load capacity दर्शाता है, जो एक प्रकार का कोड है। इस कोड के लिए load capacity 545 किलोग्राम है। इसी तरीके से अलग अलग load capacity कोड के लिए अलग अलग लोड होते हैं। tyre के top speed जानने के लिए नंबर का अंतिम अक्षर देखें। इसमें विभिन्न अक्षर हो सकते हैं जो अलग अलग top speed को बताते हैं। top speed वह स्पीड है जिस पर हम गाड़ी को चला सकते हैं बिना tyre में कोई नुकसान हुए। अगर लास्ट में वी लिखा है तो इसका मतलब इस tyre की safe top speed 240 kilometre per hour है। अगर वहाँ पर वाई लिखा है तो इसका मतलब है tyre की top speed 300 kilometre per hour है। लास्ट में अंकित अलग अलग अंग्रेज़ी के लेटर्स अलग अलग top speed को दर्शाते हैं। हाईवे पर गाड़ी को फुल स्पीड चलाने से पहले आपको पता होना चाहिए कि आपके tyre की top speed क्या है। अगर गाड़ी को आप top speed से ऊपर लेकर जाओगे तो tyre फटने के चांस होते हैं।